अस्सलाम वालेकुम वेलकम है आप सभी का इस नए वीडियो में। इस वीडियो में हम कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपके साथ डिस्कस करेंगे, जैसे कि नेक्स्ट स्टेप जो है वो कौन आने वाला है मॉक ट्रायल्स के बाद, एंड then second round होगा या नहीं होगा, थर्ड राउंड होगा या नहीं होगा, कट ऑफ उसमें ज़्यादा हो जाएगा या कम हो जाएगा, एंड उसके बाद हम बहुत ही इंपॉर्टेंट एक पॉइंट डिस्कशन कर देंगे। तो चलिए आज का वीडियो हम स्टार्ट कर लेते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम ग्रुप की लिंक है, वहां से जाकर आप टेलीग्राम में भी ज्वाइन हो जाइए, ताकि जो भी आपको पूछना है आप मुझे वहां डायरेक्टली टेलीग्राम पे कॉल भी कर सकते हो, मैसेज भी कर सकते हो। तो चलिए हम वीडियो अपना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, इन दो डाउटर्स पे जाने से पहले मैं आपको एक बात बताता हूँ कि मैं जो देख रहा हूँ कि जिन स्टूडेंट्स को PMSSS की नीड है उनको तो इसमें मॉक ट्रायल्स में तो कॉलेज अलाट ही नहीं हुआ है, ना ही उनको फर्स्ट राउंड में अलाट हुआ होगा, क्योंकि उनकी परसेंटेज तो ठीक ही है 410, 20, 30 के आसपास, लेकिन स्टिल उनको कॉलेज अलाट नहीं हुआ है। मैं देख रहा हूँ ऐसे स्टूडेंट्स को कॉलेजेस अलाट हो गए हैं इसमें जिन स्टूडेंट को PMSSS की ज़रूरत नहीं है। ओवरऑल कहने का मतलब ये है कि जिनका हक है PMSSS उन स्टूडेंट्स को तो इस साल बिल्कुल नहीं नहीं मिलने वाला, क्योंकि मैं देख रहा हूँ जो काफ़ी सारे स्टूडेंट्स मेरे साथ कंटेक्ट में थे जो पुअर या ऑर्फन थे उनको तो कॉलेज अलाट हुआ ही नहीं, लेकिन जिन स्टूडेंट्स को कॉलेज अलाट हुआ है जिनकी उनकी परसेंटेज भी अच्छी है एंड उनको PMSSS की नीड भी नहीं है, क्योंकि वो अच्छी फैमिली से बैकग्राउंड, अच्छी फैमिली बैकग्राउंड है उनका, तो उनको PMSSS की ऐसी नीड नहीं है, लेकिन स्टिल ये लोग जो है ये PMSSS में आ जाते हैं और जिनका ये हक होता है उन तक ये हक बिल्कुल भी नहीं पहुंचता। ये तो बिल्कुल गलत बात है क्योंकि आप किसी का हक खाते हो। और सेकंड थिंग ये है कि स्टूडेंट्स की कुछ स्टूडेंट्स की इनकम जो है वो आठ नौ लाख दस लाख है पर मंथ की, पर ईयर की, लेकिन स्टिल उन्होंने पता नहीं कहाँ से डुप्लीकेट सर्टिफिकेट्स इनकम की बनाई, तीस हज़ार चालीस हज़ार उस पर लिख दिए। ये बिल्कुल ही गलत है, ऐसा मत कर लो। देखो आप खुद भी मैच्योर हो, अगर आप किसी का हक खाते हो यहाँ पे यहाँ पे तो चलो दुनिया में आप चलो ऐसे निकल जाओगे, आप कर लोगे कोई भी कोर्स, लेकिन मरने के बाद ऊपर वाले को आपको हिसाब देना होगा। ये आप बिल्कुल भी गलत, ये आप बिल्कुल गलत कर रहे हो, ऐसा मत कर लो। अगर ऐसा कोई स्टूडेंट है जिसकी फैमिली इनकम तीस चालीस हज़ार पर मंथ है, अगर तीस हज़ार भी पर मंथ है आपकी इनकम, तो भी आप प्राइवेट में जो है अपना कोर्स वो कंप्लीट कर सकते हो, या अगर गवर्नमेंट में ही आपकी सीट निकल जाती है किसी यूनिवर्सिटी या किसी कहीं पे भी आपकी सीट निकल जाती है, तो थोड़ा सा खर्चा जो दस पंद्रह हज़ार आपका मंथली लग जाएगा वो आप इजीली जो है उसको बर्दाश्त कर सकते हो। लेकिन जिन स्टूडेंट्स के फादर जो है वो नहीं है इस दुनिया में, या कोई गरीब है जिनके पापा जो है मजदूरी करते हैं, उनका हार्डली पाँच से छः हज़ार पर मंथ आ जाता है। अब अगर वो प्राइवेट में जाएंगे वहाँ पे उनको ten to fifteen thousand per month खर्चा आ जाता है, तो वो उसको कहाँ से वहाँ पे मतलब मैनेज कर देंगे, या तो फिर उनको मजदूरी करनी है या अपनी एजुकेशन को ही बाय बाय कह देना है। तो जो भी ऐसे स्टूडेंट्स हैं तो प्लीज़ एंड प्लीज़ आप लेफ्ट कर लो फर्स्ट राउंड की जब आ जाएगी पाँच तारीख को, for the sake of humanity, क्योंकि सबसे पहले जो है वो इंसानियत होती है, उसके बाद फिर आपका कोई भी मज़हब हो वो सेकेंडरी थिंग होती है। जब फर्स्ट राउंड की सिलेक्शन लिस्ट आ जाएगी प्लीज़ एंड प्लीज़ आप कंफर्म मत कर लो कॉलेज। अगर आपकी फैमिली इनकम अच्छी है, तीस चालीस हज़ार आपकी इनकम है, अगर तीस ही हज़ार है तो भी आप प्राइवेट में मैनेज कर सकते हो, क्योंकि दस बारह हज़ार ही प्राइवेट में वहाँ पे आपको खर्चा लगने वाला है। क्योंकि काफ़ी सारे गरीब स्टूडेंट ऐसे हैं जो जिनका one and only option PMSSS है। अगर आपकी वजह से किसी स्टूडेंट का फ़ायदा हो जाता है तो इससे बढ़कर नेक काम आपको कोई भी नहीं है। तो अभी आप क्या करोगे, जिस टाइम पाँच तारीख को जो है आपकी सिलेक्शन लिस्ट आ जाएगी एंड होपफुली जो मतलब टॉप टॉप स्टूडेंट हैं फोर नाइन्टी फोर नाइन्टी वाले, उनका फैमिली बैकग्राउंड अच्छा है मैक्सिमम स्टूडेंट्स का। मैंने मैक्सिमम स्टूडेंट्स के साथ बात भी की, फैमिली बैकग्राउंड अच्छा है, मतलब इनकम भी अच्छी है, वो कहीं पे भी मैनेज कर कर सकते हैं। तो प्लीज़ एंड प्लीज़ आप जो है सीट को कन्फर्म मत कर लीजिए, ना ही आप इसको फ्लोट कर लीजिए, ना ही फ्रीज़ कर लीजिए, आप not interested in PMSS कर दीजिए, ताकि फिर सेकेंड राउंड में जो गरीब और ऑर्फन स्टूडेंट हैं उन तक जो है ये ये स्कॉलरशिप जो है ये पहुँचना चाहिए, क्योंकि ये हक उन्हीं का है, आपका नहीं है। ये हक जो है ये गरीब एंड ऑर्फन स्टूडेंट्स का ही है, आपका इसमें हक कुछ भी नहीं है। और नेक्स्ट पॉइंट जो है, जो 490 या 480 वाले कितने सारे स्टूडेंट हैं, हज़ार दो हज़ार स्टूडेंट हैं, मैक्सिमम ऑफ देम जो है, जो स्टूडेंट्स मैंने ऑलरेडी भी बोला, ये स्टूडेंट जो है ये फिर जाते नहीं हैं, ये एडमिशन कर लेते हैं, लेकिन उसके बाद इन्होंने कहीं पे भी नीट की कोचिंग के लिए फॉर्म भरा होता, कहाँ पे एडमिशन किया होता, तो ये फिर बाहर नहीं जाते, ऐसे कन्फर्म भी कर लेते हैं सीट। ऐसा हर साल होता है। मैं भी खुद PMSS का स्टूडेंट हूँ, मैं भी देख रहा हूँ, ये पर ईयर ऐसा ही होता है। फिर लास्ट पे जब वो पाँच हज़ार सीट्स मुकम्मल हो जाती हैं, देन उसके बाद फिर जब स्टूडेंट एडमिशन कर लेते हैं, उसके बाद जो है फिर वो कॉलेज लेफ्ट कर लेते हैं। हज़ार दो हज़ार स्टूडेंट पर ईयर ऐसे ही होते हैं जो फिर लेफ्ट कर देते हैं। तो प्लीज़ एंड प्लीज़ अगर आपको ऐसा कुछ इरादा है तो आप not interested in PMSS first round में कर लीजिए, क्योंकि सबसे पहले इंसानियत है, उसके बाद आपका जो भी मज़हब है वो उसके बाद है। तो अगर आप not interested in PMSS कर लेते हैं तो उसके बाद क्या होगा, जो गरीब एंड ऑर्फन स्टूडेंट है जिनकी परसेंटेज थोड़ा कम है, उन तक जो है ये हक उनका पहुँच जाए, उनकी सिलेक्शन होनी चाहिए। तो चलिए अब हम बात करेंगे कि नेक्स्ट स्टेप जो है वो क्या आने वाला है। एक्चुअल में मेरा वीडियो इसी पे था, तो अब थोड़ा सा इसको भी हम डिस्कस करेंगे कि नेक्स्ट स्टेप जो है वो क्या होने वाला है। देखिए अभी फ़िलहाल choice filling जो है वो ओपन है, आठवां पॉइंट आप देख लीजिए, ट्वेंटी सेकेंड तो फोर्थ अक्टूबर तक जो है choice filling का पोर्टल ओपन है। <clears throat> फिलहाल जो है आप अपनी चॉइसेस मुकम्मल कर दीजिए, आज पाँच बजे तक जो है पोर्टल ओपन है। देन उसके बाद जो है कल फिफ्थ अक्टूबर कल शाम तक किसी भी टाइम जो है सीट अलोकेशन जो आ जाएगी फर्स्ट राउंड की फाइनल अलॉटमेंट। अभी तक फर्स्ट राउंड की अलॉटमेंट नहीं आई है, यही आ जाएगी आपको कल फर्स्ट राउंड की फाइनल अलॉटमेंट। इसी में आपको कन्फर्म फ्रीज फ्लोट जो भी कर लेना है वो करना है आपको इसी राउंड में। लेकिन जो ऐसे स्टूडेंट हैं जिनका PMSSS हक नहीं है, वो जो मैंने बोला उस बात को आप नोट कर लो एक बार, आप not interested in PMSS कर लो, जिनका हक है उन तक ये पहुँचना चाहिए, बाकी अपनी मर्जी है। यहाँ पे अगर आप किसी का हक खाओगे आखिरत में अल्लाह को हिसाब देना है आपको। तो देखिए ये हो गया, मतलब नेक्स्ट स्टेप जो है वो फाइनल अलॉटमेंट आ जाएगी कल। उसके बाद अगर हम बात करेंगे सेकंड राउंड की, सेकंड राउंड की जो है डेटज़ वो तो फ़िलहाल यहाँ पे नहीं दी गई हैं, वो आई थिंक फाइव को जब आ जाएगी ये, देन सिक्स और सेवन्थ से जो है choice filling दोबारा से ओपन कर दी जाएगी सेकंड राउंड के लिए, नहीं तो आठ या नौ के बाद ही इसको जो है ओपन कर दिया जाएगा, क्योंकि टेन तक जो है वो सीट की कंफर्मेशन की डेट आपको दी जाएगी पाँच से दस तारीख तक। आप पाँच दिन दिए जाएंगे, पाँच दिन में आपकी जो भी सर्टिफिकेट्स वगैरह होंगी वो आप बना सकते हैं, देन आप कंफर्म करके अपना एडमिशन जो है वो कर सकते हैं। उसके बाद कैंसिल अगर आपको सीट करनी है तो अलेवन अक्टूबर तक जो है आपका डेट दिया जाएगा, आप कैंसिल भी कर सकते हो। उसके बाद ऑनलाइन या ऑफलाइन, देखो यहाँ पे स्टूडेंट कह रहे थे कि हमें एडमिशन ऑनलाइन होगा या ऑफलाइन, यहाँ पे दोनों ऑप्शंस दी हुई हैं, ऑनलाइन भी दी हुई है एंड ऑफलाइन भी। डिपेंड करेगा फिर यूनिवर्सिटी पे या कॉलेज पे, वो आपको ऑनलाइन एडमिशन करते हैं या ऑफलाइन। अगर आपकी नर्सिंग नर्सिंग कॉलेजेस में कहीं पे एडमिशन हो जाता है देन हंड्रेड परसेंट चांसेस है आपके ऑफलाइन। फार्मेसी या किसी और में अगर आप हो जाते हैं तो वहाँ पे चांसेस हैं थोड़े से कि ऑनलाइन ही एडमिशन आपका हो जाएगा। ज्वाइनिंग कॉलेज जो है आपको कॉलेज ज्वाइन करना है फिफ्थ से ट्वेंटी वन अक्टूबर के बीच में, किसी भी टाइम आप अपने कॉलेज जो है वो ज्वाइन कर सकते हैं, एडमिशन कर सकते हैं। उसके बाद सेकंड राउंड की अगर हम बात करें, सेकंड राउंड डेफिनेटली होगा, पर पर ईयर जो है सेकंड राउंड हो जाता है, थर्ड राउंड भी हो जाता है, कभी कभी जो है फोर्थ राउंड भी हो जाता है, लेकिन इस साल हम एक्सपेक्ट करें कि ओनली सेकंड राउंड या थर्ड राउंड के भी कम चांसेस हैं। फिलहाल तक आप देख लीजिए, चॉइसेस अपनी मुकम्मल कीजिए, बाकी मतलब जो मैंने बोला फर्स्ट पॉइंट उसको भी आप नोट कर लीजिए। तो वीडियो को हम यहीं पे ख़त्म कर लेते हैं। अगर आपको कोई भी कन्फ्यूजन, डाउट या कहीं पे कोई प्रॉब्लम है, आप मुझे डायरेक्टली कॉल भी कर लो, मैसेज।